दोस्तों, हमारे भारत देश की भूमि ऐसी दिव्य भूमि है जहां अनेक प्रकार के चमत्कारिक पेड़ पौधे आज भी पाए जाते हैं। इन पेड़ पौधों की मदद से हम स्वर्ण निर्माण कर सकते हैं। इन पेड़ पौधों की मदद से हम बड़ी सी बड़ी असाध्य बीमारियों को चुटकियों में ठीक कर सकते हैं। आयुर्वेद और तंत्र शास्त्र के अनुसार पेड़ पौधों में दिव्य शक्तियां होती हैं। जीवन की तमाम परेशानियां, गरीबी, दरिद्रता पेड़ पौधे के तांत्रिक उपायों से दूर की जा सकती हैं। इसी प्रकार जो बीमारी डॉक्टरी इलाज से ठीक ना हो पाए, उन्हें पेड़ पौधों एवं जड़ी बूटियों से बिल्कुल जड़ से ही ठीक कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में एक ऐसे पौधे के बारे में बताने जा रही हूँ जिस पौधे पर स्वयं साक्षात ब्रह्मदेव, भगवान विष्णु तथा भगवान भोलेनाथ ये तीनों ही देवता निवास करते हैं। इस वृक्ष को जंगल की शान भी कहा जाता है। ग्रह दोष की शांति के लिए इस वृक्ष की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है। ये वृक्ष हमारी विभिन्न समस्याओं को पल भर में समाप्त कर सकते हैं। दोस्तों, ये वृक्ष है पलाश का वृक्ष, जो कि आजकल लुप्त होने की कगार पर है, फिर भी यदा कदा ये देखने को मिल जाता है। पूर्व समय में पलाश के वृक्ष से स्वर्ण निर्माण भी किया जाता था। ऐसा भी माना जाता है कि पलाश के वृक्ष से व्यक्ति गड़े हुए धन को भी प्राप्त कर सकता है। इसके अलावा इसका एक तांत्रिक प्रयोग ये भी है कि इस पर चढ़कर आसमान की तरफ देखने से दिन में तारे नजर आने लगते हैं, लेकिन इसके लिए सफ़ेद पलाश का वृक्ष होना चाहिए। तो आज मैं आपको पलाश के वृक्ष के तांत्रिक, आयुर्वेदिक एवं धार्मिक प्रयोग बताऊंगी। वीडियो बहुत ही ज्ञानवर्धक होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके दोस्त Roshni Shukla. अगर आप भारत भूमि से हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लेना, साथ ही बेल आइकन भी दबा दें, क्योंकि सनातन धर्म से जुड़ी हर छोटी सी छोटी जानकारी आपको इस चैनल में मिलती रहती है। दोस्तों, सबसे पहले पलाश के वृक्ष के कुछ आयुर्वेदिक प्रयोग जान लेते हैं, फिर मैं आपको इसके तांत्रिक प्रयोग भी बताऊंगी। आयुर्वेद में इस वृक्ष को अमृत कहा जाता है। आप इससे कई प्रकार की असाध्य बीमारियों को भी ठीक कर सकते हैं। अगर किसी महिला को गर्भ नहीं ठहर रहा है तो।
इसके पत्ते को पीसकर महिला को मासिक धर्म के बाद पिला दिया जाए तो इससे गर्भ ठहर जाता है। ऐसा कहा जाता है कि पलाश के कंद को किसी को सात दिनों तक लगातार खिला दिया जाए तो इससे हर प्रकार की कमजोरी दूर हो जाती है। अगर बुढ़ापे के कारण या फिर किसी बीमारी के कारण शरीर में कमजोरी आ गई है, हर समय थकान महसूस होती है, सांस फूलने लगती है और आप चाहते हैं कि ये सारी कमजोरी आपकी जल्द से जल्द दूर हो जाए, आपके शरीर में यौन ताकत भर जाए, तो सात दिनों तक पलाश के कंद को थोड़ी थोड़ी मात्रा में खाना शुरू कर दीजिए। कैसी भी कमजोरी हो, नपुंसकता हो, वो दूर हो जाती है। पलाश के बीज का पेस्ट त्वचा पर लगाने से दाग खाज या फिर खुजली में राहत मिलती है। अगर गलत खान पान के कारण रक्त दूषित हो जाता है और इससे मुहासे और एलर्जी जैसी समस्या आने लगे तो खून को साफ करने के लिए रात में सोने से पहले एक गिलास पानी में चार ग्राम पलाश की छाल को भिगो देना है। सुबह इस छाल को उसी पानी में मसलकर छानकर उस पानी को पी लेना है। आपके खून में कितनी भी खराबी हो उसे ये तत्काल ही साफ कर देता है। बस आपको लगातार सात दिनों तक पलाश की छाल का पानी पीना है। चलिए अब आपको पलाश के कुछ तांत्रिक प्रयोग बताती हूँ, ध्यान से सुनिएगा। इसका पहला प्रयोग इस प्रकार से है कि अगर किसी को अधिक परिश्रम करने पर भी व्यापार में सफलता नहीं मिल रही है, कर्ज की समस्या निरंतर बढ़ती जा रही है, तो आपको पलाश की जड़ लेकर आनी है या फिर जो लोग धन की कामना रखते हैं ऐसे व्यक्ति भी शुक्ल पक्ष के पहले शुक्रवार को पलाश की जड़ लेकर आए, फिर साफ पानी से धोकर बाद में गंगा जल से धोकर इसे शुद्ध कर लें और एक चौकी पर सफ़ेद या लाल रंग का कपड़ा बिछाकर उस पर सात प्रकार के अनाज डालना है। सभी प्रकार के अनाजों को मिलाकर एक ढेरी बना लें और उस पर पलाश की जड़ को रख दीजिए और एक घी का दीपक जला दीजिए। इसके बाद लक्ष्मी सूक्त मंत्र या श्री सूक्त या फिर कनक धारा स्तोत्र में से किसी एक पाठ के तीन माला जप करना है। तत्पश्चात इस जड़ को लाल रंग के कपड़े में बांधकर अपने व्यापार वाले गले में या धन पेटी या फिर तिजोरी में रख लेना है और अनाज को गौ माता को खिला देना है।
माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके घर में तेजी से धन आना शुरू हो जाएगा। धन का अभाव पूरे जीवन भर नहीं होगा और आप आर्थिक रूप से इतना अधिक मजबूत हो जाएंगे कि दूसरों को भी लाखों करोड़ों का दान देने में सक्षम हो जाएंगे। दूसरा प्रयोग इस प्रकार से है कि अगर किसी का सूर्य बहुत कमजोर है, सूर्य अशुभ फल दे रहा है, शनि से पीड़ित है, शनि भी अशुभ फल दे रहे हैं, तो पलाश की लकड़ी से ग्रह का नाम लेकर आपको हवन करना है और पलाश की लकड़ी का छोटा सा टुकड़ा चांदी की ताबीज में भरकर धारण कर लीजिए। सूर्य और शनि की पीड़ा तत्काल दूर हो जाती है। शनिवार के दिन ताबीज धारण करने से शनि पीड़ा और रविवार के दिन ताबीज धारण करने से सूर्य की पीड़ा दूर हो जाती है। तीसरा प्रयोग, कई बार क्या होता है कि अचानक ही बनते बनते काम बिगड़ने लगते हैं, नौकरी छूट जाती है, दुर्घटनाएं होने लगती हैं। ये सब नौ ग्रहों के कुप्रभाव से होता है। नौ ग्रह के कुप्रभाव को दूर करके, नौ ग्रहों को प्रसन्न करके जीवन में आगे बढ़ने के लिए पलाश का फूल, गुलाब का फूल, चमेली का फूल और तुलसी की पत्ती नहाने के पानी में मिलाकर आपको 21 दिन से लेकर 42 दिन तक प्रतिदिन स्नान करना है। इससे नौ ग्रहों के कुप्रभाव बिल्कुल ही दूर हो जाते हैं और जीवन में तरक्की प्राप्त होती है। दोस्तों, ये थे पलाश के वृक्ष से जुड़े कुछ बहुत ही saral upay. इन उपायों के माध्यम से आपके भी जीवन की तमाम परेशानियां, गरीबी, दरिद्रता, कष्ट और धन संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाएंगी और भगवान श्री हरि विष्णु की कृपा से आप धनवान बन जाएंगे। आशा करती हूँ कि आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। हमारे channel को सपोर्ट करने के लिए thanks button पर क्लिक करें। अगर कोई सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछिए, आपको उत्तर ज़रूर मिलेगा। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।